दोस्तों वीवो अपने Vivo T1 44W smartphone को INDIA में लॉन्च करने वाला है जल्दी। वीवो ने इस स्मार्टफोन की LAUNCH DATE को ऑफिशियली कंफर्म भी कर दिया है एंड ये स्मार्टफोन एक 4G variant होने वाला है VIVO T1 smartphone का। इस स्मार्टफोन का 5G variant काफी दिनों पहले लॉन्च हुआ था INDIA में एंड अब 4G variant भी INDIA में लॉन्च होने वाला है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस स्मार्टफोन के leak price, specifications and Indian launch date के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिजाइन की तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखने वाला है Vivo T1 44W smartphone. Back side से यहाँ पर आपको टॉप लेफ्ट में कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपको दो कैमरा की हाउसिंग देखने को मिलेगी, एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी एंड वीवो की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। फ्रंट साइड से यहाँ पर आपको वाटर टॉप नॉच के साथ में डिस्प्ले देखने को मिलेगा। काफी पतले पतले से बेजल्स हो गए हैं, हल्की सी चेन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। तो डिजाइन वाइज काफी अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है। मेरे को डिजाइन काफी ज्यादा पसंद आया। आप लोगों को डिजाइन कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले की तो यहाँ पर आपको 6.4 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। सिक्सटी हर्ट्ज का नॉर्मल रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा, 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट होगा, DCI P3 wide colour gamut का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो डिस्प्ले काफी तगड़ा होने वाला है। इस सेगमेंट का मैं कहूँगा बेस्ट डिस्प्ले होगा, क्योंकि एमोलेड का पैनल जिस सेगमेंट में स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है उस सेगमेंट में काफी कम देखने के लिए मिलता है। तो स्मार्टफोन डिस्प्ले के मामले में काफी अच्छा होने वाला है। बात करें कैमरास की तो यहाँ पर आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का होगा main AI camera and 2 megapixel का मैक्रो लेंस भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो रियर साइड के कैमरास काफी डिसेंट होने वाले हैं। बात करें सेल्फीज की तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का वाटर टॉप नॉच के साथ में सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलेगा। सेल्फी कैमरा भी काफी अच्छा होने वाला है। तो ओवरऑल डिसेंट कैमरास आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेंगे। बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 680 चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि एक 4G chipset है, सिक्स एन एम आर्किटेक्चर पर बना हुआ है। अड्रेनो के जीपीयू के साथ में आता है तो गेमिंग वगैरह आप थोड़ी बहुत कर पाएंगे, मल्टीटास्किंग आप इजीली कर पाएंगे, डे टू डे यूजेज में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। यहाँ पे आपको पावर एफिशिएंसी काफी अच्छी मिल जाएगी। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस काफी अच्छी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे आपको four G B slash six G B slash eight G B L P D D R four X RAM देखने को मिलेगी and one twenty eight G B U F S two point two storage आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। एंड यहाँ पे आपको माइक्रो एस डी कार्ड का सपोर्ट भी इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा, तो आप अपने स्टोरेज को बढ़ा पाएंगे। तो रैम एंड स्टोरेज के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें बैटरी की तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी एंड 44 वाट की फास्ट चार्जिंग आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगी। तो बैटरी साइज काफी बड़ा होने वाला है, चार्जिंग स्पीड काफी फास्ट होने वाली है। तो बैटरी एंड चार्जिंग के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। एंड दोस्तों ये स्मार्टफोन जिस सेगमेंट में लॉन्च होने वाला है INDIA में, उस सेगमेंट की फास्टेस्ट चार्जिंग आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगी। बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो दोस्तों स्मार्टफोन फनटच OS 12 के साथ में आएगा, जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस्ड होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको इस स्मार्टफोन में Android 12 out of the box देखने के लिए मिलेगा। बात करें कनेक्टिविटी की तो यहाँ पर आपको डुअल फोर जी वोल्ट देखने को मिलेगा, डुअल बैंड वाईफाई होगा, ब्लूटूथ 5.1 होगा एंड दोस्तों जीपीएस का सपोर्ट भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर आपको कनेक्टिविटी के मामले में सारे ऑप्शंस इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेंगे। बात करें सिक्योरिटी की तो यहाँ पर आपको फेस अनलॉक के साथ में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों सेगमेंट का दूसरा स्मार्टफोन होने वाला है जिसमें कि आपको इस सेगमेंट में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा। पहला स्मार्टफोन है iQOO Z6 4G smartphone, वो भी 44 वाट की चार्जिंग के साथ में लॉन्च हुआ है। बात करें पोर्ट्स एंड बटन्स की तो यहाँ पर आपको 3.5 mm हेडफोन जैक देखने को मिलेगा, USB type C charging port देखने को मिलेगा, पावर ऑन बटन होगा एंड दोस्तों वॉल्यूम रॉकर बटन भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। बात करें इस स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स की तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक्सटेंडेड रैम वाला फीचर भी देखने को मिलेगा। आप अपने स्मार्टफोन की रैम को फोर जी बी तक इंक्रीज कर पाएंगे। अगर आपके स्मार्टफोन की रैम एट जी बी है तो आप उसे ट्वेल्व जी बी तक बढ़ा सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के कलर वेरिएंट्स की तो दोस्तों स्मार्टफोन दो कलर वेरिएंट्स में INDIA में लॉन्च होगा, ब्लैक एंड ब्लू कलर में। बात करें इस स्मार्टफोन के INDIAN PRICE की तो दोस्तों स्मार्टफोन आपको INDIA में अराउंड फिफ्टीन के यानी कि पंद्रह हज़ार रुपए के आसपास के प्राइस में देखने को मिलेगा। एंड इस स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट होगा वो आपको अंडर फिफ्टीन के यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये से कम के प्राइस में देखने के लिए मिलेगा। तो आपको एक अच्छा स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा पंद्रह हज़ार रुपये के प्राइस में, एमोलेड डिस्प्ले के साथ में, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ में, फोर्टी फोर वाट फास्ट चार्जिंग के साथ में। तो ओवरऑल यहाँ पर आपको एक अच्छा स्मार्टफोन देखने के लिए मिलेगा। एंड दोस्तों अगर स्मार्टफोन इस प्राइस पॉइंट पे INDIA में लॉन्च होता है तो क्या आप इस स्मार्टफोन को बाय करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की LAUNCH DATE की तो दोस्तों ऑफिशियली कंफर्म कर दिया वीवो ने कि ये स्मार्टफोन चार मई को INDIA में लॉन्च होगा। जी हाँ दोस्तों, यही थी कुछ बातें जो मैं आपको VIVO T1 44W smartphone के बारे में बताना चाहता था। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।